Hello my YouTube family, Radhe Radhe, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? इतना डिलीशियस राजमा बना है कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। साथ में है makkekiroti और Gobhi matar aloo की सब्ज़ी। बड़ी डिलीशियस tasty lunch thali है आज की, और साथ में राइस भी है, पर राइस अभी मैंने इस प्लेट में नहीं रखा है। चलिए आज का लंच रूटीन देख लेते हैं। आज लंच में बन रहा है राजमा। राजमा मैंने मॉर्निंग में करीब सात बजे भिगोया था। हाँ, छोले भिगोने के लिए पूरी रात चाहिए होती, लेकिन राजमा के लिए तीन घंटे भी अगर आपने मॉर्निंग में भिगो दिया है ना तो भीग जाते हैं। तो ये राज छोले से थोड़े से सॉफ्ट रहते हैं। तो देखिए राजमा भीग चुकी है, अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इनको बॉयल होने के लिए रख रही हूँ और इसमें मैंने एक प्याज इस तरह से कट करके और कुछ कलियाँ लहसुन की रख दी हैं और बस अब राजमा के साथ में इनको भी उबलने देंगे, पकने देंगे। और यहाँ पर मैं मसाला तैयार कर लेती हूँ राजमा की ग्रेवी बनाने के लिए। तो प्याज लहसुन की कुछ कलियाँ ली हैं, साथ में ही मैं दो टमाटर कट कर ले रही हूँ। एक्चुअली क्या हुआ ना, मेरे पास में दो मिक्सी हैं, तो जो एक मेरे पास मिक्सर है ना तो वो ख़राब हो गया है छोटा वाला, उसमें ना बहुत अच्छा ग्राइंड होता है कुछ भी अगर मैं ग्राइंड करती हूँ तो। और ये है बड़ा वाला मिक्सर, तो इसमें बड़ी प्रॉब्लम होती है। अब इस जार के लिए मुझे ज़्यादा क्वांटिटी में चीज़ चाहिए तभी ग्राइंड होगा, वरना नहीं होगा। इसीलिए आज मैं साथ ही साथ में प्याज टमाटर लहसुन सब एक साथ में ग्राइंड करूँगी। साथ में मैंने ले ली है साबुत लाल मिर्च। जब भी आप कोई रेसिपी बनाते हो इस तरह से मसाला पीस कर, अगर उसमें आप लाल मिर्च सूखे वाले ऐड कर देते हो ना, उससे सच में खाने का कलर, खाने का स्वाद, सब्ज़ी का दोनों ही बढ़ जाता है। साथ में मैंने यहाँ पर थोड़ा सा जायफल ले लिया था, सॉरी जावित्री, और अदरक ले लिया है मैंने। अदरक को कद्दूकस कर लिया है क्योंकि अभी मैंने आपको बताया ना, ये वाले मिक्सर जार में अच्छे से ग्राइंड नहीं होता है। तो चलिए फटाक से ग्राइंड कर लेते हैं और फिर बनाते हैं बढ़िया सा डिलीशियस सा टेस्टी वाला राजमा। और आज मैंने फ़र्स्ट टाइम राजमा के साथ में इस तरह से प्याज और लहसुन की कलियों को भी कुक होने के लिए रखा है। इससे ना थोड़ा सा टेस्ट फ़र्क होता है, जो हम डेली में हमेशा बनाते हैं ना, उससे इसका टेस्ट वाकई में अच्छा भी होता है और थोड़ा सा डिफरेंट भी रहता है। और मेरी तो आदत तो आप लोग जानते ही हैं कि जब तक मैं एक चीज़ को कई तरह से ना बनाऊँ तब तक मुझे कहाँ चैन आने वाला है। तो चलिए आपको दिखाती हूँ। देखिए राजमा बॉयल हो गया है और जो इसमें हमने लहसुन और प्याज रखा था वो भी अच्छे से कुक हो गया है और राजमा भी अच्छे से कुक हो गया है और जितना पानी मैंने इसमें रखा था सारा पानी इसका अच्छे से चल गया है। तो चलिए अब बनाते हैं राजमा और सारी तैयारी तो कर ही ली थी हमने। तो यहाँ पर क्या करूँगी, सेम कुकर में ही राजमा बनाऊँगी। राजमा मैंने पलट लिया एक बाउल में और उसके बाद में कुकर को पानी से धो लिया था और बस अब इसमें ऑयल वगैरह ऐड करूँगी। कुकर को पहले अच्छे से सुखा लूँगी क्योंकि तेल ऐड करूँगी, पानी रह जाएगा तो छींटें उठेंगी। चलिए बनाते हैं अब राजमा। और आज जो राजमा मैं बना रही हूँ तो अपने बेटे की डिमांड पे बना रही हूँ। कई दिन से कह रहा था राजमा, और राजमा तो भाई हर किसी का फेवरेट होता है। तेल गर्म हो गया है तो इसमें मैंने हींग और जीरा थोड़ा ज़्यादा सा ऐड कर दिया है। साथ ही साथ इसमें जो मसाला हमने ग्राइंड किया था उनको भी, उसको भी ऐड कर देंगे। ये देखिए, प्याज, लहसुन, टमाटर, जावित्री, साबुत लाल मिर्च, इनका ये पेस्ट बनाया हुआ था, इनको ऐड कर दिया। और अब मैं ऐड कर दूंगी हल्दी। हल्दी मुझे पहले ऐड करना था, लेकिन हुआ क्या, कुकर ओवर हीट हो गया था और फिर मुझे टेंशन हो रही थी, तो जल्दी जल्दी में हल्दी डालना भूल गई। कोई बात नहीं, काफ़ी लोग हल्दी बाद में भी डाल डालते हैं। मैं पहले ही हल्दी डाल देती हूँ, बाद में मसाला ऐड करती हूँ, पर आज मैंने इस तरह से कर लिया, साथ ही साथ कर दिया है। और यहाँ पर मिक्सर में सॉरी जार में जितना भी मसाला लगा था इसको भी आ, निकाल लूँगी क्योंकि काफ़ी सारा मसाला लगा रह जाता है। और थोड़ा सा पानी लेके उसको भी ऐड कर दिया है, जार में पानी लिया था। और नमक मैंने डाल दिया था जब राजमा को बॉयल होने के लिए रखा था, तभी मैंने नमक भी ऐड कर दिया था। और यहाँ पर मैंने देखिए कश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड कर दिया है और धनिया पाउडर भी ऐड कर दिया है। गरम मसाला ख़त्म हो गया था। ख़त्म क्या हो गया था मैं आपको बताऊं, मैंने मसालदानी भर के रखी थी अपनी स्पाइसेस बॉक्स, और क्या हुआ उसको मैं उतार रही थी सब्ज़ी बनाने के लिए कबर्ड से, तो वो मेरे हाथ से फिसल गया, सारे मसाले फैल गए, जबकि एक दिन पहले ही मैंने उसमें पूरा गरम मसाला फुल किया था। अब क्या बताऊं, गिर गया तो गिर गया। अब जब सामान मंगा लूँगी तब फिर मैं गरम मसाला ऐड करूँगी। तब तक मेरे पास में काम चलाने के लिए सब्ज़ी मसाले की काफ़ी सारी पाउच रखी हुई थी, तो मैंने एक पाउच लेके इसमें ऐड कर दिया है। और इसका भी एक अलग ही मज़ा रहा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही थी। चलिए मसाले को अच्छे से भून लेते हैं। और ये देखिए मसाला बहुत अच्छे से तेल रिलीज़ कर चुका है और इसको अभी थोड़ी देर और भूनूंगी मैं। जितना अच्छा मसाला भूनेंगे ना उतना ही बढ़िया हमारा राजमा बनकर तैयार होगा। तो धीमी धीमी आंच में इसको अच्छे से भूनते रहना है। साथ में मैंने इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया था क्योंकि मुझे लग रहा था पानी की थोड़ी सी ज़रूरत, तो मैंने ऐड कर दिया था ताकि जो हमारा मसाला है बहुत अच्छे से भुन जाए। ये देखिए यहाँ पर मसाला परफेक्ट बिल्कुल भुन गया है। अब यहाँ पर राजमा हमने ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से चला लेंगे और इस इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड करेंगे। पहले हमने राजमा के उबाल करने में जो नमक डाला था ना, और अब हमने इसमें मसाले वगैरह भी ऐड कर दिए हैं तो नमक कम हो जाएगा। इस वजह से थोड़ा सा नमक, मतलब आधे चम्मच से भी आधा नमक इसमें मैंने ऐड कर दिया। अब बस इसमें पानी अकॉर्डिंग ग्रेवी के मतलब जैसा आप खाना चाहते हैं। आ, मुझे तो राजमा थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा ही पसंद है, आप लोग को जैसा पसंद है उस अकॉर्डिंग पानी ऐड कीजिएगा। और बस इसमें एक सीटी आने तक का इंतज़ार करेंगे। ऑलरेडी राजमा हमारे कुक हैं, लेकिन मुझे ना जो दाल की तरह फ्राई करके ऐड कर देते हैं ना, मुझे उस तरह से नहीं पसंद है। अगर आप लोगों ने इस तरह से ट्राई नहीं किया ना तो एक बार ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बेहद पसंद आएगा। तो इसका कलर देख लीजिए, इसका टेक्सचर देख लीजिए एंड इसकी ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है ना वो भी आप देख लीजिए। बहुत ही बेहतरीन राजमा बना है आज का। चलिए प्लेट लगा लेते हैं फटाफट से, क्योंकि लंच टाइम हो गया है और बच्चे को लेके ये भी आ गए हैं और आज बच्चे की डिमांड पे ही मैंने राजमा बनाया हुआ था। तो ये रहा आज का राजमा, हमारी lunch thali तैयार हो रही है और मैंने राजमा के साथ में बनाया हुआ है Gobhi matar aloo की सब्ज़ी सूखी, बहुत ही tasty लगती है और मेरे घर में सभी की फेवरेट है Gobhi matar aloo की सब्ज़ी। और इसके साथ में मैंने आज बनाया हुआ है पंजाबी तड़का लाने के लिए makke ki roti। जी हाँ, ये देखिए फूली फूली makke ki roti बनाई है मैंने और बहुत ही बढ़िया आज की lunch thali लगी। मुझे तो वैसे भी मक्के की बाजरे की रोटी बहुत ज़्यादा पसंद है। गेहूं की रोटी से तो मुझे जो जुंडी की होती है ना और बाजरे की, मक्के की, ये सारी रोटियां मुझे बहुत भाती हैं। चलिए लगा लेते हैं बढ़िया सा घी और ये जो हमारी आज की lunch thali है ना हो गई है रेडी। और राइस भी बनाया है, लेकिन राइस अभी मैंने इसमें यहाँ पर प्लेट में नहीं रखा है। तो चलिए आज की आप लोगों को मेरी बढ़िया punjabilunchthali पसंद आई हो ना तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। राधे राधे।